पिछले साल रिलीज हुई फिल्म रामन रागो टू में नवाजुद्दिन सिद्धिकी ने एक हत्यारी की भूमी का निभाई थी जो अपनी सनक के चलते लोगों को मार डालता है नवाज अपनी ताजा फिल्म बाबु मोशाय बंदुग बाज में भी हत्यारे के रोल में हैं फर्क है कि यहाँ वह पैसे लेकर लोगों को ठिकाने लगाते हैं बाबु मोशाय बंदुग बाज देखते समय आपको कई फिल्मे याद आएगी क्योंकि चिर परिचित सेट अप है उत्तर पदेश का ग्रामी निलाका, ब्रश्ट पुलीस और राजनेता जो अपने हित साधने के लिए लोगों को मरवा डालते हैं साथ में बाबु की भी कहानी है, जो या तो बंदुग चलाता है, या सेक्स करता है वासना प्रेम में बदल जाती है और बाबु धोका खाबेटता है उसे अपने धंदे में यूवा, बाके बिहारी से भी मुकाबला करना पड़ता है जो बाबू को अपना गुरू मानता है इस फिल्म का निर्दर्शन कुशान नंदी ने किया है और उन्होंने बाबू को एक जानवर जैसा दिखाया है उसका रहन सहन और सोच इनसानों जैसी नहीं लगती माहुल बनाने के लिए कुशान ने फिल्म को वेसा ही फिल्माया है थूपते, हकते, बिना नहें लोग, गटर, धूल, भिन्भिनाती मक्यों के बीच उन्होंने कुरूरता पूरवक खून खराबा दिखाया है फिल्म में कई बोल्ट सीन भी हैं जिनमें प्रेम कम जह लगता है गालियों से भी परहेज नहीं है फिल्म की कहानी पूरी तरह से बावू पर फोकस है शुरुवात अच्छी है लेकिन जैसे जैसे फिल्म आगे बढ़ती है अपनी धार खोती जाती है सवाल उटने लगता है कि यह फिल्म क्यों बनाई गई है ना इसमें मनोरंजन है ना कोई संदेश और ना कोई अनुखी बात सारे किरदार स्वार्ती हैं लाल्ची हैं उनमें किसी किस्म की वफादारी नहीं है छोटी से कहानी को इतना लंबा खीचा गया है कि फिल्म खत्म होने का लंबा इंतजार करना पड़ता है गुरू चेले के किस्से को भी कुछ ज़्यादा ही लंबा खीच लिया गया है फिल्म में पावरफुल नेता और पुलीस एक टुच्चे से हत्यारे को देख इतना क्यों घबराते हैं समझ से परे है निर्देशक के रूप में कुछान पर अनूरा कश्चप का हेंग ओवर रहा है बाबू मोशाय के किरदार को उन्होंने अच्छी तरह से पेश किया है उनका प्रस्तूति करण भी अच्छा है लेकिन कमजोर कहानी के आगे वे भी असहाय नजरा है नवाज उद्दिन सिद्ध की अपने अभीने के दम पर फिल्म को कंधे पर उठाय रखते हैं बाबू का किरदार शायद ही उनसे कोई बहतर तरीके से निभा सकता है हवास, कुरूरता, हिंसा को उन्होंने अपने अभीने के जरिये जोरदार तरीके से परदे पर पेश किया है फिल्म में उनके अभीने के बूते पर कई सीन मज़ेदार बने हैं खास तोर पर उनकी सम्भाद अदाईगी शांदार है नवाच के अभीनई की आंधी का सामना बिदीता बाग और जतीन गोस्वामी ने मजबूती के साथ किया है फिल्म के अन्य कलाकरों का काम भी शांदार है कुल मिलाकर बाबू मोशाय बंदुगबाज एसी फिल्म है जिसे न देखा तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता है इस फिल्म को मैं पाच में से दो स्टार देता हूँ